नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल एक्पार्मेंट गुरुपर गाइस 2023 के एक और नहीं सरकारी भरती का नौटिफिकेशन जारी किया गया अप्लाई कर सकते हैं मिनिमम यहोगते हैं अपको आपको आपको अपको देखने को मिलेगा अप्लाई मोड आपको ऑनलाइन है तो मैं आपको आफिशल नौटिफिकेशन पर लेकर को और भी संपूर्ण जानकर यापको बताऊंगा अप्लाई डेट स्लेवास एज क्राइटेरिया सेलेक्शन परसेस और कॉलिफिकेशन के बाद में संपूर्ण जानकर यापको बिस्तार से आपको बताने बाला हूं तो वीडियो को पूरा लाच्ट तो पर जरू वाच करेगा चैनल पर पहले बार आप विजिट कर रहे हैं अप्रेल से आपका स्टार्ट हो चुका है यहां पर लाच डेट अप्लाई ओनलाइन का आपका 21 जून है की जून से पहले आपको अप्लाई कर देना रिटर्न एग्जामिनेशन तो भी अनॉंस अभी अनॉंस नहीं किया गया है रिजल्ट डेट आपका इंटर्वू के बा कर 35 तक आपको से लिए देखने को मिलेगा एज लिमिट यहां पर 18 साल से लेकर 30 साल आपका रहा गया नंबर ऑफ सीट की बात करें तो एक हजार 86 पदों के लिए बंपर भरती यहां पर निकाली गिए ठीक है और यहां पर 12th class pass out candidates इसमें अप्लाई कर सकते हैं साथ ही यहां आपको आना चीए ठीक है 90 मिनिट का आपके बस समय है सो मार्क आपके यहां पर टेस्ट लिया जाएगा गाईश यहां पर सेंटर गाईश यहां पर बिहार एंड उत्तर परदेश जहारकंड और इस्सा बेस्ट बेंगल करनाटका चंडिगर मध्यपरदेश असाम अनिपू लोग-alag अपने इस्ट डवाइस आपको मिलने वाला है ठीक है इत्क है हाव प्लाई रीकिशन मोड आपका सम्मेचाळागा अपको return test लिया जाएगा उसके बाद आपका return test के बाद आपका यहाँ पर interview आपका लिया जागा walk in interview उसके बाद आपका performance based पर आपको company यहाँ पर रख लेगी ठीक है medical test के बाद आपको यहाँ पर short list आपको करवा जाएगा और गाच यहाँ पर और भी से पूरी information को आप जरूर पढ़ लिजे documents आपको upload करना है कौन-कौन से documents आपको पूरा दिया गया एटिक है और upload करने के बाद आप यहाँ पर interview के लिए आप जा सकते हैं यहाँ पर directly आपको यहाँ पर direct आपको जाइनिंग दिया जाएगा और इसे परकार के लेटिट जिन्हों जॉब के अपडेट से इगूलर पातर रहने के लिए हमारे वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल पर पहले वारा विजट कर रहा है जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है बेल नॉटिफिकेशन को जरूर बहुत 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 शुब कामने दन्यवाद